जो लोग cricket के शौकीन है या यूँ कहें cricket के एक्सपर्ट्स हैं उन्हें जरूर पता होगा कि cricket में no ball का क्या मतलब होता है नो बॉल उस बॉल को कहा जाता है जो count नहीं की जाती यानि एक ओबर में अगर 6 बॉल से हैं और बॉलर ने अगर सीमित लाइन से बाहर पैर निकाल कर बॉल फेकी है तो उसे गिना नहीं जाता है इससे बैट्समैन को फाइदा होता है क्योंकि नो बॉल पर लगाए गए रन तो count होते हैं मगर उस पर अगर कोई बैट्समैन आउट हो जाए तो माना नहीं जाता है उस पर से एक free hit भी मिलता है सोचिए जरा कभी कोई बॉलर मैच के आखरी ओबर की आखरी बॉल में नो बॉल करवा दे वो भी तब जब एक बॉल पर बैट्समैन को अपनी टीम को जिताने के लिए महज चार अन की जरूरत हो खार असा जब होगा तब की तब देखेंगे लेकिन ज़रा सोची कोई बॉलर अपने पहला ही मैच में एक या दो नहीं बलकि पूली की पूरी सत्रह नो बॉल फेके तो उसके बारे में आप क्या कहेंगे उसके बाद उस बॉलर को अगले मैच में खेलने के लिए जगा भी नहीं मिलने चाहिए लेकिन अगर महनत और लगन साथ हो तो फ़र क्या बात है ऐसे ही एक खिलाडी जिसने शुरवात में भले ही धीरे खेला लेकिन जब उभर कराया तो साथ अफरीकी टीम को एक मजबूत बिलर की तरह समाला आज क्रिकट की डायरीज से एक और धुरंदर खिलाडी के बारे में आपको बताने वाले हैं हिरो जाफ वर्ल्ड क्रिकट की इस खास रंखला में बात करने वाले हैं मौर्नी मौरकल की नमस्कार दोस्तों नेरा नाम है अनुराग सूर्यवनशी और आप देख रहे हैं नारट टीवी दोस्तों इस वीडियो में हम जिस खिलाडी की बात करने वाले हैं वो साथ अफरीका के दिगज खिलाडी कोई और नहीं बलकी मौर्ने मौरकल हैं मौर्ने मौरकल का जन्म 6 अक्टूबर 1984 को वैरी निंगिंग में हुआ था मौर्ने तीन भायों में सबसे छोटे थे और उन्हें क्रिकट विरासत में मिला पिता अलबर्ट मौरकल और उनके बड़े भाई भी क्रिकट की दुनिया में कदम रख चुके थे मौर्ने मौरकल के खून में बचपन सही क्रिकट दोड रहा था मान क्रिकेटर बनने का सपना आखों में लिए मौरने ने क्रिकट के मैदान में अपना पहला कदम रखा साल 24-3 में इस टेंट टीम के लिए मौरने ने साथ अफरीका के दोरे पर आई वेस्ट इंडीज के खेला पहले सीजन में मौरने की गेदबाजी ने कुछ खास कमाल नहीं दिखाया और उन्होंने 17-9 बॉल फेकी पांच ओबर के स्पल में मौरने ने 54 लुटाए दोस्तो एक क्रिकेटर हमेशा यही चाहता है इसे शरवात अच्छी मिले ताकि वो सेलेक्टर और क्रिकेट प्रेमियों के भी चर्चा का केंदर बना रहे है ऐसा ही कुछ मौरने ने भी सोचा होगा मगर अक्सर जैसा हम सोचते हैं वो ऐसा होता नहीं है मौरने ने अपने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि अपने पहले ही सीजन के पहले ही मैच में वो इस तरह की गेदबाजी करेंगे एक मैच में 17 नो बॉल फेक चुके मौरने को चारो तरप से ताने सुनने को मिल रहे थे अलाकि नो ने अपनी टीम को 44 रोनों की नौट आउट पारी देखकर जरूर सम्हाला अगले सीजन में मौरने ने अपने पहले सीजन का बदला ले लिया नेक्ट सीजन यानी 2005 में मौरने ने टाइटेंस के लिए खेला सुपर स्पोर्ट सीरीज में इगल्स के खिलाब टाइटेंस को मिली एक रन की जीत में मौरने के 6 विकट एक शतक और एक 8 शतक का बहुत बड़ा योगदान रहा टाइटेंस ने 178 का लक्षी रखा था घरेलू सीरीज में मौरने का शांदार खेल देखकर आखरकर मौरने को इंटरनेशनल टीम में जगा मिल गई दो हपते बाद भारत का सामना करने के लिए दच्छर अफरीका की टीम में मौरने मौरकल कर शामिल किया गया पहले मैच में साथ अफरीका की टीम भारत पर भारी पड़ चुकी थी जा ये कहें कि अकेले मौड़ने भारती टीम के साथ खेल रहे थे 79 रणों के साथ भारती टीम के 5 विकेट धेर हुचुके थे जिसमें से 4 मौड़ने नहीं लिये थे मौरने को भारत के खिलाब खेलने का मौका उनकी महनत और किसमस से मिला था क्योंकि सौथ अफरीका के अलफानसो थॉमस ने घरलीली स्रीज में दूसरी पारी में छपपर नंदे कर साथ वेकट लिये थे लेकिन बावजोद इसके सौथ अफरीका के नेशनल टीम में टेलेश्टन की जगा मौरकल ने अपना टेस्ट डेवर किया ये बात दोजाट छे साथ में धर्बन में भारत के खिलाब खेले गए बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच की है मौरने ने अपनी टीम के साथ इंटरनेशनल खेलते हुए कई दिगल्स टीमों को पानी पिलाया है मौरने के आने से सौथ अफरीका की टीम को और भी मजबूती मिल गई थी टीम के साथ मौरने को पहली बार वर्ड कप खेलने का मोखा साल 2015 में मिला वन डे इंटरनेशनल वर्ड कप में साथ अफरीका की टीम इससे पहले कभी नहीं जीत पाई थी नजर पोडियाई बलकि टीप्रेंटी में भी साथ अफरीका का यही हाल था साथ अफरीका को वर्ड कप का चोकर कहा जाता है यो पूरे टोर्नामेंट में एक काली टीम की तरह बाकी टीमों को टककर तो देती है लेकिन फानल तक आते आते भार हो जाती है साल 2015 की ODI वर्ड कप में सब की नजरे एक बाफर साथ अफरीका की टीम पर जमी हुई थी पूरे टोर्नामेंट में साथ अफरीका ने दूअधार पफारमेंस से अपनी जगह सेमी फानल में बना ली पूरे टोर्नामेंट में मौरने ने भी अच्छा प्रदर्सन किया सेवी फिनाले का दिन भी आया, सौथ अफरीका की न्यूजिलान के साथ आर्या पार्की लड़ाई थी, सौथ अफरीका की टीम मजबूत थी, जिसमें एक से बढ़कर एक दिगज के लाड़ी मौजूत थे, एबीडी बिलियर से लेकर रेले स्टैंड और मौने वर्कल तक, से खटा कर 42.2 कर दिया गया, सौथ अफरीका के बल्लेबाज कुछ खास के माल ना दिखा सेके, और 297 रनों पर ही सिमट गये, वाप डू प्लेसी के 82 रन और एबीडी बिलियर्स के 25 रनों की बदोलत सौथ अफरीका लड़ने लाइक टार्गट सट कर पाई थी, अब निज परनाग गेदबाज, डेलेस्टेन ने मोर्चा समाला, लेकिन उस दिन किसमत को कुछ औरी मंजूर था, ऐसा लग रहा था, मनू सौथ अफरीका जीत जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, नेजलन के विस्पोटक बल्लेबाज, ग्रांट इलियाट ने, अपनी धुआधर ब सबी दिगज़ की लाड़ी, लेजलन से हारने के बाद बहुत रहे थे, मगर खेल तो खेल है, एक हारता है, ते एक जीतता है, वो दिन शायद उनका नहीं था, अगर सौथ अफरीका और भारत के मैचों की बात करें, तो भारत के खिलाफ मोरने ने कई भेतरीन स्पल्स लाल जिसके जबाब में भारते टीम सर्फ 307 ही रन बना पाई, अगली पारी में अफरीका ने 200 ठाउन रन बनाए, जिबकि भारत 100 क्याउन रनों पर अल आउट हो गई, भारत की इस हार में सबसे बड़ा योगदान रहा, मोरने की लाजवाब गेदबाजी का, मोरने ने 60 रन द ये छोटी मोटी समझ जाएं, माला कब तक सर उठा कर गुंगती, अपनी महनत और प्रैक्टिस से मोरने ने नोबॉल जैसी दिक्कतों से भी पार पा लिया, अपने शांदार क्रिकट करियर से मोरकल ने 2018 में अल विदा कह दिया था, मोरने एक शांदार बॉलर थे, जिनकी ये किसी भी बैट्समेन के चक के छोड़ा देती थी, मोरने ने भले ये अपने शरवातिक करियर में नोबॉल्स के साथ ज्यादा संघर्स किया हो, लेकिन जब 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 उनकी बॉल ने बले बाजो के पसीने छोड़ाये, तब तक क्रिकट के दिवानों के पैर तले, जमीन हिलती रही, उनके शांदार क्रिकट को देखना किसी भी क्रिकट लवर के लिए खुसी का हसास है, साथ ही आपको बता दे कि साथ अपरीका के जाने माने आलोंडर रहे, अलबी मौरकल, मौने मौरकल के भाई हैं, आपको मौने मौरकल की कौन सी पारी सबसे ज़्यादा पसं कि अक्टा अलबी मौने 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 Cameron...